कहते हैं अधिक सयानो जाए ठगानो। जहां एक तरफ तुर्की बर्बाद हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत के करंट अकाउंट का घाटा एक प्रतिशत हो गया है। अब इसका क्या मतलब है? एक हड़कंप सा मचा हुआ है। इसी बीच भारत के खजाने की खबर ने तो सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और करीब दो साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पूरी दुनिया में ना टॉप की इकोनॉमी उठा लीजिए, मिडिल इकोनॉमी उठा लीजिए, सबका बहुत बुरा हाल है। चाहे वो जापान की बात करें, चाहे वो चाइना की बात करें, यहाँ तक कि अमेरिका की ही बात क्यों ना करें। और ये अपनी इकोनॉमी को तरीके से हैंडल कर भी नहीं पा रहे हैं। चाइना की इकोनॉमी के बारे में हर रोज कुछ न कुछ ऐसी खबरें निकल कर आ रही है, जिन खबरों में यही पता चल रहा है कि चाइना की इकोनॉमी 2023 में भी गड़बड़ थी और 2024 में भी गड़बड़ ही रहेगी। इसी बीच तुर्की ने जरूरत से ज़्यादा होशियारी दिखाते हुए एक फैसला लिया। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं आप। तुर्की ने फैसला लिया कि हम मिनिमम मजदूरी जो है वो उनचास प्रतिशत बढ़ा रहे हैं अपने देश में। अब उनचास प्रतिशत मिनिमम मजदूरी बढ़ाने का मतलब हो गया अर्थव्यवस्था पर अच्छा खासा बोझ। अब अर्दोगन ने ऐसा क्यों किया? अर्दोगन ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उनके देश में इस वक्त महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और इन्होंने सोचा कि अगर महंगाई बढ़ रही है तो जेब में ज़्यादा पैसे होंगे तो महंगाई का बोझ पता नहीं चलेगा। तो इसके लिए ऐसा करो, जो वेतन है और मजदूरी है उसको उनचास प्रतिशत बढ़ा दो। ये एक सीधी सोच थी। इस सीधी सोच का क्या असर पड़ेगा ये शायद अर्दोगन ने नहीं सोचा था। और इस एक ऐलान के बाद क्या होता है, तुर्की के शेयर मार्केट में भी गिरावट देखने को मिलती है, तुर्की की करेंसी में भी गिरावट देखने को मिलती है और इस तुर्की के महंगाई दर में भी बढ़ोतरी देखने को मिलती है। मन में ख्याल आएगा कि ये सारा कुछ उल्टा कैसे हो गया, तो आपको बता दें मिनिमम मजदूरी बढ़ने के साथ साथ चीज़ों की कीमतों में भी बढ़ोतरी देखने को मिलने लगी। अब जो चीज़ें सही दिशा में जानी चाहिए थी वो चीज़ें सही दिशा में नहीं गई और अभी अर्दोगन के लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो गई है। करेंसी भी संभालना है, महंगाई भी संभालना है, व्यापार भी संभालना है, ये बहुत बड़ी दिक्कत आकर खड़ी हो गई है। और सिर्फ तुर्की की बात नहीं है, इस तरीके के हालात जैसा मैंने कहा दुनिया के कई सारे या ये कहें अधिकांश देशों का है। इन सब के बीच में अगर भारत के खजाने में ताबड़तोड़ वृद्धि हो रही है तो अचानक ऐसी कौन सी जादुई छड़ी मिल गई है भारत को? अब ऐसी बात हम लोग क्यों कर रहे हैं? स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, ये आर्टिकल बता रहा है भारत का बढ़ा हुआ फॉरेक्स रिजर्व। भारत के फॉरेक्स रिजर्व में ताबड़तोड़ बढ़ोतरी हो रही है और इतनी बढ़ोतरी कि भारत ने 21 महीने का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। आपको बता दें, लगातार ये तीसरा हफ्ता है जब भारत के फॉरेक्स रिजर्व में बढ़ोतरी ही देखने को मिली है। आपको बता दें, पहली बार बढ़ा पहले वीक में दो दशमलव आठ एक छः बिलियन और भारत का फॉरेक्स रिजर्व हो गया छः सौ छः दशमलव आठ पाँच नौ बिलियन डॉलर। फिर दूसरे हफ्ता भारत के फॉरेक्स रिजर्व में बढ़ा नौ दशमलव एक एक दो बिलियन डॉलर और भारत का फॉरेक्स रिजर्व हो गया छः सौ पंद्रह दशमलव नौ सात एक बिलियन डॉलर। और अब ये तीसरे हफ्ते भारत के फॉरेक्स रिजर्व में बढ़ोतरी हुई चार दशमलव चार सात एक बिलियन और इसके साथ ही 21 महीने के अपने सबसे ज़्यादा बड़े नंबर पर पहुंच गया है। सबसे ज़्यादा बड़ी बढ़ोतरी हुई है पिछले करीब करीब दो साल के तुलना में और हो गया ये पार। भारत चाहता था कम से कम 600 के ऊपर रहे, लेकिन यहाँ पर आंकड़ा 620 डॉलर पार कर चुका है। और कहा जा रहा है कि ये जो है ना, ये अभी बहुत ज़्यादा उम्मीद किया जा रहा है कि ये आंकड़े अभी और भी ज़्यादा बढ़ेंगे। अब अचानक से ऐसा क्यों हो रहा है? मन में आपके ख्याल आएगा, अच्छा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होगा, यानी कि विदेशों से पैसे वैसे आ रहे होंगे, इसीलिए। तो आपको बता दूं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एक पहलू तो जरूर है, लेकिन इस पहलू के अलावे भी कुछ चीज़ें हैं जो कि भारत के अर्थव्यवस्था को इस वक्त रॉकेट की तेजी दे रही हैं। स्क्रीन पर एक ग्राफ देख रहे हैं आप, इस ग्राफ में आपको एक अंतिम में बार दिख रहा है। इस बार में 2023-2024 के क्वार्टर वन में दिखाया जा रहा है माइनस वन पॉइंट वन परसेंट। ये क्या है? ये है व्यापार घाटा जो भारत के जीडीपी का कुल हुआ है, यानी कि भारत के करंट अकाउंट घाटा जो हुआ है वो जीडीपी का एक दशमलव एक प्रतिशत हुआ है। मतलब ये तो दुख की खबर हुई। तो आपको थोड़ा बता दूं, यहाँ इस चीज को ऐसे समझिए, भारत विदेश से खरीदता है किसी चीज को, मान लीजिए हजार रुपए की चीज भारत हर साल खरीदता है और भारत बेचता है नौ सौ रुपये का, तो ये व्यापार बराबर का नहीं हुआ, व्यापार में बैलेंस नहीं है। और इसका मतलब हो गया कि व्यापार में आपको घाटा हो रहा है और वो व्यापार घाटा कितने का हो रहा है?
व्यापार घाटा हो रहा है सौ रुपये का। जिस दिन आप हज़ार का ही सामान बेच देंगे और हज़ार का आप खरीद रहे हैं तो हज़ार का बेच रहे हैं, तो वो होगा कि आपका व्यापार जो है बरोबरी पर चल रहा है। लेकिन जिस दिन आप ज़्यादा बेचने लगेंगे उस दिन होगा कि आपका व्यापार सरप्लस पर चल रहा है। अब जब सरप्लस पर चलने लगता है तो इसका मतलब होता है खूब सारा मुनाफा, क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसे आ रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा पैसे आ रहे हैं, तो उससे आपके फॉरेक्स रिजर्व में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो अभी क्या हो रहा है, अभी ये हो रहा है, मिंट के इस ग्राफ को देखिए, इसमें बहुत सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये जो आपको दिख रहा है इस ग्राफ में क्वार्टर टू और क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 23 का क्वार्टर फोर, ये जो ब्लू ग्राफ देख रहे हैं, जो ब्लू बार है ऊपर की तरफ, ये बता रहा है कि इस बार भारत ने सरप्लस में किया था, भारत ने ज़्यादा बेच दिया था। लेकिन बाकी के ग्राफ देखेंगे आप, मतलब भारत का व्यापार घाटा पहले ज़्यादा हुआ करता था और इधर पिछले तीन क्वार्टर से लगातार भारत का व्यापार घाटा कम हो रहा है। क्वार्टर फोर फाइनेंशियल ईयर 23 में तो ये व्यापार घाटा शून्य दशमलव दो प्रतिशत हो गया था, मतलब बहुत कम, पर फिर भी अभी भारत एक प्रतिशत पर है, यानी कि घाटा तो हुआ है लेकिन घाटा कम हुआ है, और घाटा कम हुआ है मतलब मुनाफा जुड़ा है, पैसे फॉरेक्स रिजर्व में जुड़ रहे हैं। और आपको बता दें, एक समय तो ऐसा था जैसे ये सबसे बड़ी बार देखेंगे हमारे जीडीपी के तीन दशमलव आठ प्रतिशत का घाटा हुआ था, पर अब धीरे-धीरे भारत अपने घाटा को मैनेज कर रहा है। भारत सर्विसेज भी बेच रहा है, प्रोडक्ट भी बेच रहा है और इससे भारत को कहीं ना कहीं फायदा होता हुआ दिख रहा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।